आज मैं आपको बताने वाली हूं कि laung जो होता है वो हमारे लिए कितना जरूरी है, किन किन परिस्थितियों में, यानी शरीर में अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम चल रहा है, किसी वजह से हम वेल फील नहीं कर रहे हैं, तो किन परिस्थितियों में हमें laung का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसी कौन सी परिस्थितियां हैं जिनमें आपके लिए laung खाना बहुत जरूरी है। लेकिन video शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please go ahead and subscribe. Notification का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ यार मैं कोई भी video बनाऊं और आपको मिस कर जाए। कमेंट बॉक्स में मुझे बताते भी रहिए कि video कैसे बन रहे हैं। मुझे कभी-कभी ऐसा फील आता है कि मैं अपने आप से ही बातें करती रहती हूँ। आप जब रिस्पॉन्स नहीं देते हैं, कोई video को व्यूज नहीं मिलते हैं ना, तो मुझे बड़ी निराशा सी हो जाती है। तो ऐसा सिचुएशन मत आने दीजिए, आप वीडियोस को देखें। हाँ, देख के आप एडवाइस कोई देते हैं तो बिलीव मी, मैं हर एडवाइस को पॉजिटिवली लेती हूँ। मुझे अच्छा लगता है जब आप सलाह देते हैं। तो आइए शुरू करते हैं कि रात को अगर सोने से पहले आप दो laung खा लेते हैं तो किस तरह से वो आपके लिए फायदेमंद है। सबसे पहले हम परिस्थिति समझ लेते हैं दोस्तों। अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, अगर आपको खाना डाइजेस्ट नहीं होता है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके गैस बहुत ज्यादा बन रही है, तो डेफिनेटली laung बहुत अच्छा एक ऐसा औषधि है आपके लिए जो आपको इन सब परेशानियों से छुटकारा दिला देगी। अगर आपको ये लग रहा है कि आपका वेट अननेसेसरी बढ़े जा रहा है, आप जो खाना खा रहे हैं वो या तो पेट पे अटक जाता है, थाई के पार्ट पे अटक जाता है, लोअर जो पार्ट होता है हमारा वहां अटक जाता है। कुछ लोगों को ये ये देखो मेरे भी डोले बने हुए हैं, ऐसे डोले बन जाते हैं। नहीं मैं मोटी नहीं हूं, पर <laughs> ऐसा अगर प्रॉब्लम है तो आपको laung खाना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या मैं laung खाती हूँ? <laughs> यस, मैं खाती हूँ, लेकिन मैं खाना खाने के बाद खाती हूँ। हम बात कर रहे हैं कि रात को सोने से पहले अगर खाते हैं तो क्या होता है। तो दोस्तों, रात को अगर सोने से पहले laung खा रहे हैं आप गर्म पानी के साथ, आपका वेट रिडक्शन होता है, फैट बर्न होता है, मसल्स को स्ट्रेंथ मिलती है, खाना अच्छे से डाइजेस्ट होता है, खून प्योर होता है, यानी ब्लड के प्यूरिफाई में laung का बहुत बड़ा योगदान है। साथ ही साथ आपके खून को पतला करने के लिए भी laung बड़े काम की चीज है। अगर आप कोई जिम वगैरह जा रहे हैं और रात को आपने laung खाया है तो यकीन मानिए आपको ब्रेकफास्ट हैवी करना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी इससे चक्कर भी आने लगते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि किन परिस्थिति में आपको laung खाना है और हाँ, किन लोगों को laung नहीं खाना चाहिए। हाई बीपी के जो मरीज हैं उनको laung नहीं, आसपास भी नहीं फटकिएगा, क्योंकि ये बहुत नुकसानदेह है आपके लिए। फिर भी आप चाहें तो आप एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। हो सकता है कि आपकी मेडिकल हिस्ट्री के हिसाब से आपके डॉक्टर आपको laung की जो मात्रा है वो हो सकता है कम करने में फायदेमंद हो। और भी फायदा है दोस्तों कि अगर हम रात को laung खाते हैं ना, तो laung जो होता है माउथ फ्रेशनर का काम करता है। सुबह आपके मुंह से स्मेल नहीं आएगी। कुछ लोगों के मुंह से बहुत गंदी स्मेल आती है।
तो अगर बैड ब्रीथ का प्रॉब्लम है आपको तो उससे भी छुटकारा पा सकते हैं। दांतों में कीड़ा, कैविटी की अगर समस्या है, पीलापन आ गया है दांतों में, तो वो प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी आपकी। तो ये थे फायदे लौंग के। और हाँ, एक बहुत जरूरी और बहुत ही अच्छा फायदा जो मुझे मिला है लौंग से, आप किसी भी समय लौंग खा सकते हैं। थायराइड को कंट्रोल करने के लिए ये बहुत अच्छी चीज है। पर्सनल एक्सपीरियंस है दोस्तों, मुझे भी थायराइड है, लेकिन मैं कोई दवाई नहीं खाती हूँ। मैं सिर्फ एक्सरसाइज और इन नेचुरल चीजों से ही उसको क्योर करती हूँ। और हर तीन महीने में आप ब्लड टेस्ट करवाते रहें, आपके लिए फायदेमंद होगा। आपको समझ में आएगा कि आपकी बॉडी में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आपको किन-किन चीजों का सेवन, इनटेक जो है आपको ज्यादा करना चाहिए। उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए लाभकारी होगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बटन जैसा कि मैंने बताया आपको जरूर दबाएं। कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।